Hello everyone, versatile nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो में हम गेंदा या Mary_Gold की कटिंग्स और प्रोपगेशन के बारे में बताएंगे कि कटिंग्स कैसे लगाते हैं, उसको प्रोपगेट कैसे करते हैं Mary_Gold को। और इसके लिए हमें चाहिए साफ का Fungicide या कोई भी आप Trichoderma Fungicide भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास Fungicide अवेलेबल हो वो आप ले लीजिए। और rooting hormone, बस इन दोनों चीज़ों से कटिंग्स लग जाती है। ये आप देख सकते हैं rooting hormone लिया है, वाइट कलर का पाउडर है ये, और साफ Fungicide लिया है। Fungicide जो होगा उसको हमें आधी बाल्टी में एक चम्मच मिक्स करना है और उसके अंदर जो भी आप मदर प्लांट से, जो गेंदे का मदर प्लांट होगा जिससे आपको कटिंग लगानी है, उस की कटिंग लेकर उसकी कटिंग को भी जब आप लेंगे तो जो भी ब्लेड या सीज़र है उसको टिंचर से या डेटॉल से साफ़ करने के बाद उसको Fungicide में फंग, इसकी कटिंग करके और फिर Fungicide के पानी में भिगो के रख देंगे। उसके बाद rooting hormone में लगा के और इस तरीके से सैंड में, रिवर सैंड में या फिर Cocopeat में आप लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मैं लगा रही हूँ उस कटिंग को, ये rooting hormone लगा रही हूँ उसके ऊपर। इसको हमने Fungicide में भिगो कर रख दिया था। अब ये rooting hormone इसके ऊपर लगा रही हूँ और इसमें 10 से 15 दिन में रूट्स डेवलप हो जाएगी। ये मैंने Cocopeat लिया है, Cocopeat में लगा रही हूँ। आप रिवर सैंड में भी लगा सकते हैं, Cocopeat में भी लगा सकते हैं, दोनों ही इसमें वर्क करते हैं। और ये थोड़ा छोटा प्लांट, छोटी कटिंग है। ये इससे पहले इतनी सारी कटिंग्स मैं लगा चुकी हूँ और अभी एक और लगाई है। आप देख सकते हैं ये सारी कटिंग्स इसी तरीके से rooting hormone से ही लगाई है। ये सबसे बड़ी कटिंग लगाई है। बस आपको Cocopeat या रिवर सैंड होनी चाहिए, Fungicide होना चाहिए आपके पास और rooting hormone होना चाहिए। और rooting hormone ही सबसे बड़ा इसके अंदर वो एलिमेंट होता है जिससे जल्दी रूट्स डेवलप होती है और कटिंग्स बहुत अच्छी ग्रो होती है। ये आप देख सकते हैं इतनी सारी कटिंग्स मैंने लगाई है Mary_Gold की। और जो भी आप सीज़र ले उसको डेटॉल से या टिंचर से अच्छे से क्लीन करने के बाद ही कटिंग करें। मदर प्लांट से आप जो भी कटिंग्स ले रहे हैं वो अच्छे से क्लीन करने के बाद सीज़र से क्लीन, सीज़र को क्लीन करें या ब्लेड जो भी है टूल को अच्छे से क्लीन करने के बाद ही यूज़ करें।
और rooting hormone अच्छे से लगाएं जो भी कटिंग्स लिए उसमें, और उसके बाद उसको Cocopeat या रिवर सैंड में लगा दें इस तरीके से। और टाइम टू टाइम इसमें वाटरिंग करते रहें तो आपके कुछ ही दिनों में रूट्स डेवलप हो जाएगी प्लांट्स में। ये जो कटिंग्स है ये सब अलग अलग प्लांट्स बन जाएंगे और फिर आप इनको रीपॉट कर सकते हैं। तो पंद्रह दिन बाद मैं इसकी अपडेट दूंगी, दस पंद्रह दिन बाद जब इसमें रूट्स डेवलप होने लग जाएगी। अभी मैंने इसकी कटिंग्स लगाई है, तो इतनी सारी मैंने Mary_Gold की कटिंग्स लगाई है, आप देख सकते हैं। ये सारी कटिंग्स मैंने पहले अभी लगा दी थी क्योंकि बहुत सारी मैंने कटिंग्स ली थी एक ही मदर प्लांट से और अभी इनको लगाया है। इसके लिए कटिंग्स के लिए प्रोपोगेट करने के लिए किसी भी प्लांट को जो कटिंग से लग जाते हैं उनके लिए rooting hormone का बहुत इम्पोर्टेंस रहता है। rooting hormone और Fungicide. Fungicide हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि इन जो कटिंग्स लगाई है इनको कट करते टाइम कोई फंगस ना लगे या मिट्टी में कोई फंगस ना लगे, पानी से कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हम इसमें Fungicide यूज़ कर सकते हैं करते हैं। और आप इसमें Trichoderma या साफ का Fungicide जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो Fungicide इसमें यूज़ कर सकते हैं। और मैं मोस्टली साफ का Fungicide ही यूज़ करती हूँ क्योंकि वो बहुत अच्छा होता है, मैंने उसे यूज़ किया है। और काफ़ी जो पेड़ पौधे हैं अडेनियम वगैरह इनमें भी काफ़ी अच्छा उसका रिज़ल्ट है, इसलिए साफ का Fungicide अच्छा रहता है। और इस तरीके से हम इस कटिंग को लगा सकते हैं, किसी जो भी प्लांट कटिंग से लगते हैं उनको इसी तरीके से लगा सकते हैं। एक प्लांट से हमारे पास बहुत सारे प्लांट्स हो जाते हैं। तो नर्सरी पे जाते हैं तो कितना एक एक प्लांट ख़रीदने का कितना महंगा पड़ता है, कितना एक्सपेंसिव पड़ता है। तो आप इस तरीके से घर पे कम में अच्छा कर सकते हैं। बस आपके पास rooting hormone, Fungicide, Cocopeat या रिवर सैंड होनी चाहिए और आपके पौधे तैयार हो जाएंगे। इतने सारे पौधे, जब ये पौधे फ्लावर देंगे, अलग अलग रीपॉट करेंगे, तब एक साथ इतने सारे हो जाएंगे। एक मदर प्लांट से आप इतने सारे पौधे तैयार कर सकते हैं, जो भी पौधे कटिंग से लगते हैं उनके। और आप देख सकते हैं ये सारे प्लांट्स मैंने कटिंग से तैयार किए हैं। अब ये अच्छे से तैयार हो तब मैं आपको इसकी अपडेट दूंगी। तब तक के लिए thank you. And मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching.